नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel saral gharelu nuskhe में। दोस्तों, गर्मियों के मौसम में पानी की तरह पतले लैट्रिन या फिर patli latrin की समस्या बहुत ही आम सी परेशानी है, ये हर किसी को हो जाती है। जब भी हमारे पेट में गर्मी बढ़ने लगती है, क्योंकि गर्मी का मौसम है, तो गर्मियों के मौसम में कुछ खान पान की कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जो हमें नहीं खाना चाहिए, जिसे हमें अवॉइड करना चाहिए, लेकिन हम उसे फिर भी खाते रहते हैं और जिसके वजह से गर्मियों में पानी की तरह पतले दस्त की समस्या हो जाती है। कभी-कभी ये समस्या बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है तो खूनी आंव में भी कन्वर्ट हो जाती है। अगर आप इसका सही समय पे किसी घरेलू नुस्खे की सहायता से इलाज नहीं करते हैं तो ये समस्या बढ़ भी जाती है। और इसका बहुत ही सिंपल सा, बहुत ही आसान सा घरेलू उपाय है, लेकिन हम वो जानकारी के अभाव में हम वो कर नहीं पाते हैं। तुरंत जाते हैं मार्केट से दवाइयाँ ले लेते हैं, लेकिन बहुत से ऐसे लोग हैं जिनको पेट में गर्मी होने की वजह से patli latrin हो रही है। वो लोग अगर अंग्रेजी दवा का सेवन करते हैं तो उन्हें इससे जल्दी राहत नहीं मिल पाता है। इसका रीज़न सिंपल सा है कि आपके पेट में अगर गर्मी बढ़ गई है तो उसे ठंडा करने की ज़रूरत है, ना कि अंग्रेजी दवाइयों को खा करके पेट की गर्मी को और बढ़ा देना। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसा बहुत ही आसान सा घरेलू उपाय बताऊंगा जिसका प्रयोग करके आप पेट की बढ़ी हुई गर्मी को शांत कर सकते हैं। जो आपको loose motion की समस्या हो रही है, patli latrin की समस्या हो रही है, पानी की तरह बिल्कुल patli latrin हो रही है, बार बार जाना पड़ रहा है, पेट में बहुत ज़्यादा गुड़गुड़ाहट है, पेट में दर्द हो रहा है, ये सारी समस्याएं बिल्कुल चुटकियों में दो तीन बार के प्रयोग से समाप्त हो जाएंगी। तो आइए दोस्तों, बिना किसी देरी के ये नुस्खा जानते हैं। लेकिन दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि आप हमारे इस यूट्यूब चैनल saral gharelu nuskhe को अभी सब्सक्राइब कर दीजिए और इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। कहीं आप लास्ट तक वीडियो देख लें फिर उसके बाद लाइक करना भूल जाएं, तो ऐसा मत करिएगा। आइए फटाफट से हम जो है इस नुस्खे को जानते हैं और बहुत ही आसान है, बहुत ही सिंपल बन जाएगा। चलिए देखते हैं। दोस्तों, इस नुस्खे को बनाने के लिए मैंने यहाँ पे जो चीज़ ले रखी है वो है चीनी, यानी कि शक्कर। यह दोस्तों, आपको चीनी का यूज़ करना है। आप चाहे तो इसमें मिश्री का भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन अगर चीनी रहेगा तो बहुत अच्छी बात है। लेकिन ध्यान रखिएगा, गुड़ का प्रयोग नहीं करना है हमें। तो आपको करना क्या होगा, सबसे पहले ये समझ लीजिए। सबसे पहले आपको ले लेना होगा एक गिलास ठंडा पानी। जी हाँ दोस्तों, ध्यान रखिएगा, आपको ठंडा पानी लेना है। तो यहाँ पे मैं इस तरह से ठंडा पानी एक गिलास ले लूँगा। इसके बाद आपको करना क्या है, बहुत ही ध्यान से समझिएगा दोस्तों। इसमें सबसे पहले आपको मिला लेना होगा एक चम्मच चीनी। इस तरीके से आप एक चम्मच ऐसे चीनी मिलाएंगे। और यहाँ पे देखिए, ध्यान रखने वाली बात यह है कि अगर आपको ज़्यादा patli latrin नहीं हो रही है, यानी कि आपको ज़्यादा पेट से रिलेटेड प्रॉब्लम नहीं है, patli latrin ज़्यादा नहीं हो रही है, तो ज़्यादा आप चीनी का यूज़ नहीं करेंगे। लेकिन अगर आपको बहुत जल्दी आपको इससे राहत पानी है तो आप एक चम्मच चीनी के बजाय आप लगभग तीन से चार चम्मच चीनी का यूज़ करेंगे। मैं यहाँ पे दो चम्मच चीनी डाल रहा हूँ। आप अपनी नीड के हिसाब से जैसा आपको दिक्कत हो उतना ज़्यादा चीनी की मात्रा आप बढ़ा दीजिएगा। यहाँ पे मैं दो चम्मच चीनी का यूज़ कर रहा हूँ। फिर उसके बाद आपको क्या करना होगा, उसके बाद सिंपल सा समझिए, आपको चाहिए नमक।
जी हाँ दोस्तों, आपको इसमें अब नमक का यूज़ करना है। इस तरह से आप नमक ले लीजिए, लेकिन देखिए मात्रा में बिल्कुल भी कहीं भी कोई भी गड़बड़ी नहीं आनी चाहिए। करना क्या होगा समझिए ध्यान से। अगर आपको पेट से रिलेटेड बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है, बहुत ज़्यादा बार आप बार बार patli latrin के लिए जा रहे हैं, बार बार आपको पानी की तरह patli latrin हो रही है, बिल्कुल रुकने का नाम नहीं ले रही है, तो आप इसमें तीन से चार बड़े चम्मच चीनी का प्रयोग करेंगे, पानी में डालेंगे, इसे घोलेंगे अच्छी तरीके से। फिर उसके बाद आप क्या करेंगे, इसमें एक चुटकी, देखिए यहाँ ध्यान से समझिएगा, ये सिर्फ एक चुटकी आप इसमें नमक डालेंगे, इससे ऊपर आपको क्वांटिटी बिल्कुल भी नहीं डालनी है। अगर आप इससे ऊपर इसमें क्वांटिटी डालेंगे तो इसका वो बेनिफिट नहीं ले पाएंगे। तो आइए अब देखते हैं हमें करना क्या है। इसको साइड में कर देता हूँ मैं, और आइए इसको फटाफट से पहले आप इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे, बिल्कुल अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। और फिर दोस्तों इसके बाद मैं आपको इसका सही प्रयोग बताऊंगा कि आपको इसका प्रयोग सही तरीके से करना कैसे है, जिससे कि आपको तुरंत ही इस नुस्खे से आराम मिल जाए। तो चलिए सबसे पहले इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेते हैं, उसके बाद समझते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए मैंने पानी के अंदर चीनी और नमक को बिल्कुल अच्छी तरीके से घोल लिया है, ये पूरी अच्छी तरीके से घुल चुका है। तो अब देखिए इसको समझते हैं कि इसका प्रयोग आपको करना कैसे है। देखिए जब भी आप patli latrin करके आए, जैसे ही आप लैट्रिन करके आते हैं, आपको patli latrin हुई, आप जैसे ही आते हैं इस घोल को तुरंत तैयार कीजिए और बिल्कुल सिप सिप करके पीजिए, बिल्कुल धीरे धीरे पीना है। एक गिलास आप इस घोल को तैयार तो करेंगे, लेकिन लगभग छः से सात चम्मच बिल्कुल सिप सिप करके पीना है। चाहे तो आप चम्मच से भी पी सकते हैं, घूंट बड़ा लेकर के नहीं पीना है, बहुत तेज़ी से इसको नहीं पीना है। बिल्कुल आप इस बात का ध्यान रखिए कि आप इसे गट गट करके बिल्कुल जल्दी जल्दी से मत पी जाइएगा, नहीं तो आपको इसके बेनिफिट नहीं मिलेंगे। आप एक गिलास इस घोल को तैयार कीजिए, एक एक चम्मच करके बिल्कुल सिप सिप करके पीजिए और फिर उसके बाद आप लगभग 10 से 15 मिनट वेट करिएगा, दोबारा से इसे सिप सिप करके पीजिएगा और फिर दोबारा से ऐसे ही करिएगा। आपको इसे बड़ी तेज़ी से पीने का मन करेगा, लेकिन फिर भी ऐसा मत करिएगा, क्योंकि दोस्तों क्या होता है कि जब हमें patli latrin की प्रॉब्लम होती है तो शरीर से बहुत सारा पानी बाहर निकलने लगता है, जिसकी वजह से हमें प्यास भी तेज़ लगने लगती है, हमारे शरीर में पानी की कमी होने लगती है। ये उस पानी की कमी को दूर करेगा, साथ ही पेट को बांधेगा, यानी कि लैट्रिन जो आपको पतली हो रही है इसे बांध देगा और आपको इस समस्या से बहुत ही जल्दी छुटकारा दिला देगा। दोस्तों ये बहुत ही आसान सा घरेलू नुस्खा है, आप इसे कहीं पर भी रहिए ट्राई कर सकते हैं, दवा लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। इसे तीन से चार बार इस नुस्खे का आप प्रयोग करेंगे, बस आपको तुरंत राहत मिल जाएगी। तो दोस्तों कैसी लगी आपको आज की ये जानकारी हमें कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा। वीडियो को लाइक कीजिएगा, हमारे इस यूट्यूब चैनल saral gharelu nuskhe को ज़रूर से subscribe कीजिएगा। मैं मिलता हूँ आपसे किसी और वीडियो में बहुत ही इंटरेस्टिंग से घरेलू नुस्खे के साथ जो आपके बहुत ज़्यादा काम आएगा डे टू डे लाइफ में। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।